Hello students, welcome in this new video. और आज के इस वीडियो में हम अपने इस टॉपिक को कवर करेंगे, वायुमंडल की प्रमुख परतें। ये हमारा टॉपिक है जो कि ncert का ये टॉपिक है, जो किसी भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ से इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि अधिकतर क्वेश्चन देखने को मिलते हैं कि वायुमंडल में कौन-कौन सी परतें हैं तथा उनके बीच का डिस्टेंस कितना होता है और ओजोन परत कहाँ पाई जाती है। ऐसे क्वेश्चन हमें एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो आज हम इस टॉपिक पे अपने सभी पांच वायुमंडल की परतों के बारे में डिस्कस करेंगे। पहले हम अपने वायुमंडल की परतों को डिस्कस करने से पहले हम देखेंगे कि वायुमंडल होता क्या है, वायुमंडल हम किसे कहते हैं। तो इसका जो पृथ्वी के चारों ओर विभिन्न गैसें अर्थात वायु की जो परतें होती हैं उसे ही वायुमंडल कहते हैं। हम जानते हैं कि हमारा जो पृथ्वी है चारों तरफ से वायु से, एयर से घिरी हुई है, इसे ही हम वायुमंडल कहते हैं। वायुमंडल में जो मुख्यतः जो उसके कंटेंट होते हैं गैसों के, वो कौन-कौन से होते हैं? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन। ऑक्सीजन की बात करें तो ऑक्सीजन जो होती है सेवन ऑक्सीजन 21% और नाइट्रोजन की बात करें तो 78% जो होती है वायुमंडल में पाई जाती हैं। और 1% बात करें जिसमें आती है हमारे वो आर्गन आती है, अदर गैसेस आती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड होती है 0.033% होती है, आदि गैसें ये सभी 1% पाई जाती हैं। ऑक्सीजन सांस लेने के लिए तथा नाइट्रोजन सभी की वृद्धि के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट गैसेस हैं। वहीं कार्बन डाइऑक्साइड के कारण ही पृथ्वी के रात में के समय या सूर्य की अनुपस्थिति में गर्म बनी रहती है, क्योंकि CO2 ऊष्मा को सोख लेती है और इससे वापस अंतरिक्ष में जाने नहीं देती है। इसके साथ साथ यह पौधों की वृद्धि के लिए भी आवश्यक होती है। वायुमंडल में जैसे ऊंचाई बढ़ती है हवा का घनत्व भी तेजी से घटता जाता है। इसकी ऊपरी परत में गैसों की प्राय हल्की होती है। ऊपर की ओर बढ़ने पर केवल घनत्व में ही कमी नहीं आती है, बल्कि वायुदाब में भी कमी होती जाती है। ऊंचाई के साथ तापमान में भी गिरावट होती है। वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा 0 से 4% तक पाई जाती है। वायुमंडल की सारे जलवाष्प का 90% भाग जो होता है 5 किलोमीटर की ऊंचाई तक में ही पाया जाता है। वायु हमेशा अधिक वायुदाब वाले स्थान से कम वायुदाब वाले स्थान की ओर बहती है। और अगर बात करें कि पवन क्या होती है तो यह कुछ नहीं, सिर्फ गतिशील वायु को कहते हैं। हम पवन किसे कहते हैं इस पर पहले हम टॉपिक को डिस्कस करते हैं कि जो हमारी जो गतिशील वायु होती है, जो हवा का तेज बहाव होता है, उसे ही हम पवन कहते हैं। और हम बात करें CO2 को जो उसमें सोख लेती है, यहाँ पर बोला गया है कि कार्बन डाइऑक्साइड के कारण ही पृथ्वी का रात का तापमान जो होता है वो टेम्परेचर मेंटेन होता है, क्योंकि ये ऊष्मा को सेक लेती है, सोख लेती है। तो हम ये बा, बात करें CO2 most important gas हो सकती है, बट इसकी अधिकता से क्या हो सकता है, जैसे ग्लोबल वार्मिंग जैसी कंडीशन भी उत्पन्न होती है, क्योंकि CO2 gas जो होती है हमारे atmosphere में एक कंबल की ब्लैंकेट की लेयर बना देती है, जिससे ये जो सूर्य से आने वाली यूवी रेस को तो आने देती है, लेकिन अल्ट्रा वायलेट अल्ट्रावायलेट रेस को तो आने देती है, लेकिन यहाँ से जो वापस रिटर्न होकर रिफ्लेक्ट होकर जो भी लाइट जाती है, गैस ऊष्मा हम जिसे बोलते हैं जाती है, उसे ये रोक लेती है, जिससे अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता जाता है, जिससे ग्लेशियर पिघलती है और इसके कारण हमारे जो ग्लेशियर पिघलती है, जिससे समुद्र के जो पानी का स्तर है वो बढ़ता जाता है, जो कि सूटेबल नहीं है अगर हम बोले तो कंडीशन के अकॉर्डिंग। वहीं हम बात करें वायुमंडल की परतें पृथ्वी के ऊपर लगभग दस हज़ार किलोमीटर तक हैं, लगभग है, लेकिन इसका नाइन्टी परसेंट भाग सिर्फ बत्तीस किलोमीटर तक फैला हुआ है। जो पृथ्वी का वायुमंडल है उसकी ऊंचाई अनुमान जो है अप्रॉक्सीमेट टेन थाउजेंड किलोमीटर है, लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट भार सिर्फ थर्टी टू किलोमीटर में ही नाइन्टी नाइन परसेंट भाग को कवर कर लेता है इस atmosphere के। वायुमंडल को ताप या तथा अन्य घटकों के आधार पर पांच परतों में बांटा गया है। पांच लेयरों में जो है हमारे atmosphere को डिवाइड किया गया है, जिन्हें वायुमंडल की परतें कहते हैं। हमारा फर्स्ट होता है क्षोभ मंडल, जिसे हम troposphere कहते हैं। फर्स्ट है क्षोभमंडल troposphere, दूसरा है समताप मंडल जिसे हम स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं, तीसरा होता है मध्य मंडल जिसे हम क्या कहते हैं मीजोस्फीयर, और एक होता है ताप मंडल या आयन मंडल जिसे हम थर्मोस्फीयर कहते हैं। सबसे लास्ट का जो होता है उसे हम एक्सोस्फीयर कहते हैं, बाह्य मंडल कहते हैं। अगर हम बात करें कि जो हमारी ओजोन लेयर होती है तो वो कहाँ पर पाई जाती है, तो troposphere स्ट्रेटोस्फीयर के बीच में ही हमारी ओजोन लेयर पाई जाती है। आप देख सकते हैं troposphere स्ट्रेटोस्फीयर, यहाँ पर हमारी ओजोन लेयर पाई जाती है। वहीं जितने भी हमारे अ, अ, हवाई जहाज़ होते हैं, एरोप्लेन होते हैं, वो troposphere में ही उड़ते हैं। स्ट्रेटोस्फीयर, मीजोस्फीयर, जो भी एयरक्राफ्ट्स होते हैं वो मीजोस्फीयर और थर्मोस्फीयर के नहीं, सॉरी एक्सोस्फीयर, एक्सोस्फीयर से नीचे मतलब थर्मोस्फीयर से ऊपर, एक्सोस्फीयर से बीच में ही जो होते हैं हमारे जितने भी होते हैं स्पेस शिप्स होती हैं, सैटेलाइट होती हैं, वो होती हैं। क्षोभ मंडल की बात करें तो troposphere जो होता है वायुमंडल की परतों में सबसे महत्वपूर्ण है, जिसकी सतह से ऊंचाई अगर हम बात करें अर्थ के सरफेस से जिसका डिस्टेंस होता है वो कितना होता है, ट्वेल्व किलोमीटर होता है। ध्रुव पर इसकी ऊंचाई कितनी होती है, आठ किलोमीटर। विषुवत रेखा पर बात करें तो एटीन किलोमीटर होती है। हम सभी इसी परत में सांस लेते हैं। मौसम की सभी घटनाएं जैसे होता है वर्षा, कोहरा, ओलावृष्टि, आकाशीय बिजली आदि इसी क्षोभ मंडल में होती है। क्षोभ मंडल पर जैसे जैसे हम ऊपर की ओर जाते हैं ताप कम होता जाता है। प्रति एक सौ पैंसठ किलोमीटर की ऊंचाई तक तापमान में लगभग एक डिग्री की गिरावट हो जाती है। प्रत्येक एक किलोमीटर की ऊंचाई तक पहुंचने पर तापमान में औसतन छः डिग्री, सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री की गिरावट होती है। इसे ही नॉर्मल लैप्स रेट कहा जाता है। मतलब हम बात करें प्रत्येक एक किलोमीटर की ऊंचाई पर पहुंचने पर जो टेम्परेचर होता है वो सिक्स पॉइंट फाइव डिग्री की गिरता जाता है।
बात करें सेकंड स्ट्रेटोस्फीयर, समताप मंडल। क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग जो होता है उसे समताप मंडल कहा जाता है। इसकी औसत ऊंचाई 12 से 50 किलोमीटर होती है। इसकी औसत ऊंचाई क्या होती है? इसकी थी हमारी लगभग 12 किलोमीटर थी औसत ऊंचाई, और इसकी बात करें तो 12 से 50 किलोमीटर होती है। वायुमंडल की इस परत में बादल और मौसम संबंधी कोई घटनाएँ प्राय नहीं घटित होती हैं। इसके फलस्वरूप यहाँ हवाई जहाज की उड़ान के लिए आदर्श परिस्थिति होती है। समताप मंडल स्ट्रेटोस्फीयर में ओजोन परत होती है जो सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकती है। ये पराबैंगनी किरणें ही जीवन में युवाओं में त्वचा कैंसर सहित अनेक समस्याओं को जन्म देती हैं। बात किया जाए तो जो हमारे एरोप्लेन होते हैं वो इसी लेयर में ही ट्रैवल करते हैं, स्ट्रेटोस्फीयर में, और यहाँ पर मौसम संबंधी कोई भी घटनाएँ नहीं होती हैं। और बात करें तो ओजोन लेयर जो होती है जो कि सूर्य से आने वाली यूवी रे से ह्यूमंस की स्किन को प्रोटेक्ट करती है, तो ये जो होती है हमारा ओजोन लेयर, ये सम स्ट्रेटोस्फीयर समताप मंडल में ही पाई जाती है। स्ट्रेटोस्फीयर से रिलेटेड कुछ और भी देखेंगे। क्षोभ मंडल के ऊपर के भाग समताप मंडल कहलाता है। इसकी ऊंचाई लगभग 12 से 50 किलोमीटर है। ये वही है सेम। मध्य मंडल की बात करते हैं, मीजोस्फीयर, जो कि थर्ड लेयर होती है हमारे Atmosphere की। यह परत समताप मंडल से 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली होती है, जो कि उल्का पिंड अंतरिक्ष से धरती की ओर आते हैं, वो इस परत को आकर घर्षण के कारण जल जाते हैं। तो हम बात करें मीजोस्फीयर जो कि हमारी 50 से 80 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाई जाती है, तो यहाँ पर जो उल्का पिंड अर्थ की ओर आते हैं तो वो इसी लेयर में यहाँ <clears throat> air के फ्रिक्शन की वजह से वो जल जाते हैं। आयन मंडल जिसे हम आयनोस्फीयर कहते हैं, आयन मंडल औसत ऊंचाई 80 से 400 किलोमीटर है। रेडियो कम्युनिकेशन के लिए इसी परत का उपयोग किया जाता है। पृथ्वी से जो भी रेडियो वेव प्रसारित की जाती हैं वो आयन मंडल में टकराकर वापस धरती की ओर आ जाती हैं। इसी कारण रेडियो, टेलीविज़न, मोबाइल फ़ोन और रडार आदि काम करते हैं। आयन मंडल का आयतन बहुत अधिक है, परंतु इसमें हवा की मात्रा पूरे वायुमंडल के 200वें भाग से भी कम है। आयन मंडल के कारण ही ऑरोरा ऑस्ट्रेलियंस और अरोरा बोरेलियंस की घटनाएँ होती हैं। ये चमकदार और रंगीन लाइट्स होती हैं जो केवल ध्रुवों के आसमान में दिखाई देती हैं। ऑरोरा ऑस्ट्रेलियंस आर्कटिक सर्कल, जिसे साउथ पोल में आधी रात में आसमान दिखाई देने वाली रंगीन लाइट हो को कहते हैं, और aurora बोरी borealis Arctic circle north pole में आधी रात में आसमान में दिखाई देने वाली रंगीन लाइट्स को कहते हैं। दो इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, आर्कटिक सर्कल में साउथ पोल में आधी रात में को अरोरा ऑस्ट्रेलियंस और आर्कटिक में जो होती है अरोरा बोरियलिन्स, जो कि नॉर्थ पोल में होती है।
वायुमंडल की बात करें जिसे एक्सोस्फीयर कहते हैं, जो कि Atmosphere की फिफ्थ और लास्ट लेयर होती है। पृथ्वी के वायुमंडल की परत में यह सबसे बाह्य परत होती है। इसकी ऊंचाई 400 किलोमीटर से ऊपर से होती है। यहाँ वायु की पतली परत होती है। यहाँ हल्की गैसें जैसे हाइड्रोजन, हीलियम आदि गैसें पाई जाती हैं। तो Atmosphere से रिलेटेड जितने भी वायुमंडल संबंधी क्वेश्चन बन सकते थे और क्लियर हमने डिस्कस किया है। तो अगर आप इस टॉपिक से रिलेटेड आपको कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। इस टॉपिक से रिलेटेड अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे चैनल के टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको इस वीडियो का पीडीएफ मिल जाएगा, जहाँ से आप उसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। और इसी तरह के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, NEXT LEVEL KNOWLEDGE को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और भी वीडियोस देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट में जा सकते हैं, वहाँ पर प्रीवियस वीडियोस डाले हैं, आप उन्हें देखकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।